नमस्कार दोस्तों रोजना राश्वी पल दखने के लिए चैनल को शब्सक्राइब कर लें शाथ बेला एकन को प्रेश कर दें ताकि दोस्तों आपके राश्वी से जूड़ से भी जानकारियां शब्सक्राइब पहले आप तक पहुंशके और आप उन्हें देखकर अपने जीवन के उत्तम शुकों का लाब लिशकें तो आई दोस्तों के शाथ आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 24 मई दोजर बाइश के आपके राश्वी फल के बारे में सबसे पहले दोस्तों जिनका भी यश्मे बर्तिडे है या फिर रेनासरी है आप शब्सक्राइब के राश्वी में आपको शावजर नहीं होगा और आकिर कौन कौन शेकारी आपके लिए भागे शले होंगे दोस्तों या शुमे आप कल अब लाइब स्वास्त करियर और धन के सिद्य के श्रेंगी साथे दोस्तों वीडियो के मत में आप शुभी के लिए बहुत यच्छे बिचात देगे हैं जिने आप जरूर देखेगा आपको काफी अच्छा लेगा तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों दिन मंगलवार के दरहेगा किर्शमपस की नौ में तिती रहेगी पुरुभात प्रता नाम का जदिन अच्छत रहेगा ज़ाद दोस्तों दिन बिश्कुम नाम का शुभयोग रातरी के 11 बचकर 41 मिर्द रहेगा उच्छ गुपरानती प्रीती नामा शुभयोग प्रार्म हो जाएंगे दोस्तों दिन राहू कल के श्मी बात करें अर्थात अशुभ श्मी की दोस्तों द्यान रहे आप यह श्मी कोई भी शूब और महत्मुन कारे को भूल जब हैं तो दोस्तों यह श्मी रहेगा श्राम के तिन बचकर वेलाश मेंट लेकर श्राम के पांच बचकर रखी動画 लोगों की कमजोरियों का पता लगाने से अच्छा है कि मनुष्य अपने दुर्गुनों और कमजोरियों का पता लगाए किसी को कभी दुख मत देना क्योंकि दी हुई चीज एक दिन हजार गुना होकर लोडती है दोस्तों अंदे अंदे का अगर नेतियुत करेगा तो दोनों खाई में ही गिरेगा मुर्गों लोगों से कभी बश नहीं करनी चाहिए वो पहले आपको अपने अस्तर पर ले आएंगे और फिर आपको अपने अनुभव से हरा देंगे इनसान के जिस्म का सबसे खूप्स रधिस्सा होता है दिल और अगर वो ही साख नौ हो तो चमकता चेहरे किसी काम का नहीं होता बोलने से फहले सब्द मनुष के वस में होते हैं परन्तु बोलने के बाद मनुष सब्दों के वस में हो जाता है जब तक आप अपनी शमस्याओं यों कटनायों की वज़ा दूसरे को मानते हैं तब तक आप अपनी शमस्याओं यों कटनायों को मिटा नहीं सकते पानी की तरह बनो जो अपना रास्ता स्वेंग बनाता है पथर की तरह नहीं जो दुसरों के रास्ता को भी रोग देता है तो चली इसके साथ बात करते हैं आज की राशिफल की देनी राज़िफल दोस्तों किसी भी काम को करने से पहले उसके बारे में गहराई से च्छान भी नवश कर लें दोस्तों आपको इसके उत्तम रिजल्ट भी हाजल होंगे आपको बदा दें कि बच्चों का कोई उपलब्धी मिलने से घर में भी खुशी वरा माहौल रहेगा खर्चों को शिमित रखें नहीं तो आपका बजट बिगड़ सकता है दोस्तों बच्चों की शमच्चाओं में उनका मार्दसन अवश करें यह आपके लिए अतियुत्तम होंगे इसको प्राण दोस्तों याश में किसी ने दिखी रिष्तेदार के यहां जाना का मुका मिल स चीज़ें आपका मन यह में थोड़ा सा वैठीद भी रह सकता है कुब लिए लेकिन दोस्तों आपको अपको अपवाश क्यों मिल रहा है इस बात करने के अत्यनताव शक्ता बन रहे हैं जियोन में यह अनुभव बार बार जो है आना यह बतलाथा है कि आप अपनी गलतियों से सीख नहीं पा रहे हैं ज्यां दोस्तों और उन्हें बार बार दोहरा रहे हैं तो दोस्तों यश्मी इन बातों पर जरूर ध्यांदें दोस्तों ये आपके लिए यश्मी अतियोत दम होंगी इसको प्रांद से यश्मी में आपके लिए जिसम होंग दोस्तों आपको बदा दें कि किसी मित्र की मुशिवत में उनका शयो करण आपको आत्मे खुशी भी प्राप्त करेगा रश्णमाद प्रश्णात्मक तथा धार्मिक किरेकलापों के प्रति भी आपकी रुजान बढ़ेगी चुनुतियों को शयोकार करण आपके रिए शफल द्धान निकाल पाएंगे याश्मे वाउकता में बहकर कोई भी निरले ना ले वाइवारे के दिश्चिकां रखना इसमें आपके लिए अध्य आउश्य होंगे इश्क्त राहतों से याश्में आपको बता दें कि दोस्तों काम पर अधिक ध्यान देने की वज़से परिव लिएगे जो भी निरले हैं इनके वज़ेशे आपको जो है आर्थिक फायदा भीश में प्राप्त होशकते हैं इसको प्रादों से ये शमय आपके दिंचरे रहे के लिज़ेश रहोंगे दोस्तों आपको बता दें कि आपका अत्मिश्वास तदा शकार्तमक दिश्टी कौन आपके कारियों को बहतर तरकीशी पूरा करने में भी शायक रहेगा घर की सुख सांती शुदा वस्तुओं की खरिदारी भी हो शकती है घर की सुख से उदा शमंदी वस्तुओं की खरिदारी में भी परिवार के शाथ समय वज़त होगा कोई पैतरिक प्रोप्टी शमंदी मामला भी यहाश में हल होँशकते हैं इसको प्रांदी दोस्तों यहाश में दोस्तों तता समन्दियों के शाथ शमय वहतित करने के बजाए अपने व्यक्तिकत कारियों पर ही ध्यान दे दोस्तों अपने गुशे और जल्दबाजी जैसे स्वभाव पर नेंतर रखना यहाश में आपके लिए अत्यावश होंगे यह स्वभाव की वज़शे आप किसी मुसिवत में भी पढ़ शकते हैं तो दोस्तों यहाश में इनसे आप बचने का प्रयाश करें इसको प्रांदी यहाश में आपके लिए उचित रहेगा कारे में में जोने संगता तो दोस्तों समय अनुकूल है कोई श्रमाश श्रवी संक्ता में भी योगदान देने से आपको खुशी मिलेगी यूवर्ग और अपनी महनत के अनुरूप उचित परिणाम भी हासिल करने वाले हैं ज्यां दोस्तों इंशे आपका मन बहुत ही ज्यादा प्रशन रहेगा लेक जैसे स्ववाव पर नेंतरन भी आप रखें दोस्तों इनकी वज़शे आपके कई काम भी बिगड़ सकते हैं दोस्तों आपको बता दें कि नईदिकी रितिदार के शाथ मन मुठाव जैसे इतिती भी बन रही है दोस्तों ये श्रमें थोड़ी से 20 सावधानी आपकी रिस् वह भड़ सकते हैं लेकिन दोस्तों इनका अशर आपके रिलिस्टन्सिप पर नहीं होगा दोस्तों आपको बता दें कि अब मद्वित मुखिता प्रॉप्री से समझे बातों के वज़े से होंगे आपका नजरिया लोगों को समझा पाना और लोगों दोर आपकी भावनों क संपर्ग भी आपके बच सकते हैं दोस्तों आपको बता दे कि सरकारी शुवारत वव्यक्तियों को जो है बेहतरी शेवा परदान करने से उचेत परिणाम भी हाशिल हो सकते हैं इसको प्रांद दोस्तों यदि आप कारी से समझे दियात्रा विदेस में करना चाहते हैं तो परन्तु खर्चे बढ़ सकते हैं याश्रों में मार्केटिंग रूबंदीक कारियों में अधिक ध्यान देने की जरूरत होंगी दोस्तों आपको बता दें कि नोकरी पैचाव एक्तियों के लिए पस्तितिया नुकूल है तरके भी मिलने की संभाव ना बन रही है इसको प्रा के लिए बहुत ही उत्तमहें होंगे बहुत ही बहतार् सबहें इसकी बजाय आपको अपने कोpert रखै रखना चाहिए ब्ल वक स्थी है नोकरी पेचा वेक्तियों को कोई महत पुन अथर्टी भी यश्मी मिलने की शंभावना बन रही है इसके शाथी दोस्तों यश्मी तो अपकी लवलाइब के लिकार बात कर नर्थात आपके पारिव्लक जोन की तो दोस्तों यश्मी पति-पत्नी के शंभाड़ों में कुछ मदभीत रह सकते हैं शमय कनुशार अपने वायवार में भी परिवर्तन लाएं प्रेम शमन्दों में भी भावनों तक परश्यानिया शमय तोड़ी शी आ सकती है इसके प्राइम शमय आपके लबलाइक के लिजर समयोंगी आपके पारिव्रिक जिवन के लिजर समयोंगी इसको प्राहन दोस्तों यहाश में आपके लव लाइफ के लिए जिवन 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 के लिए बहुत ही उत्तम शागत होंगे इसको प्रांद दोस्तों ये शुमे आपकी लव लाइप के लिए जब होंगे दोस्तों आपको बिदा दे कि परिवार के शाथ मुररंजन तरह डेनर रादी के लिए जाना यादगार पलों में शामिल होगा पति-पत्निक के शमवनों में भी भावनों द्वंग नजदे कियां बढ़ने वाली है इसको प्रांद दोस्तों ये शुमे आपकी स्वास्त को लेकर बात करें अर्थात आपकी हेल्थ की तो दोस्तों ये वह अंसाल लुगत परिशानियां दोबारा बढ़ सकती है इसलिए लिए लपरवाई ना परते और अ इंच्रेय को वैस्तित रखने का प्रयाश करें दोस्तों ये आपके स्वास्त के लिए अत्यूत्तम शाविद होंगे और इसको प्रांद दोस्तों ये शुमे आपके हेल्थ के लिए शुमोंगे दोस्तों आपको बता दें कि चोट लगने वापिर दुरगणा जैसी कोई अ समस्या भी रह सकती है लपरवाहिं ना करें और आयरुविदिक इलाज आप लें दोस्तों ये आपके लिए उत्तम इलाज होंगी तो दोस्तों इन सभी चीड़ों पर ध्यान दें ये आपके हेल्थ के लिए ही बहतर होंगे और इसको प्रांद दोस्तों ये श्में आपका भागिशाली रंगरेगा हरा और भागिशाली अंकरेगा छे